नमस्कार, जय मिथिला, जय बिहार। मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मजे में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो अंग्रेजी अल्फाबेट की जो Y नाम वाले जातक हैं और जो N नाम वाले जातक हैं, इन दोनों के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक और महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करने वाले हैं कि इन दोनों को शादी करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। सवाल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। तो आइए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, Y नाम के जातक और N नाम वाले जातक अगर किसी भी प्रकार के संबंध में आ जाते हैं तो इन दोनों में एक समानता बहुत ज़्यादा होती है। इस नाम के जो लोग होते हैं वो एक दूसरे की बातों का सम्मान, एक दूसरे के विचारों का सम्मान बहुत ज़्यादा करते हैं और कभी भी अपने जीवन में एक दूसरे की बातों को काटना, एक दूसरे की बातों को अनसुना कर देना ये पसंद बिल्कुल भी नहीं करते हैं। और अपने जीवन के हर परिस्थिति में अपने जीवन साथी का सम्मान, उनके विचारों का सम्मान, उनके दृष्टिकोण का आदर ये बहुत ज्यादा करते हैं। इन दोनों की अपने जीवन में इनकी जो भी आवश्यकताएं होती है, इनकी जो भी जरूरतें होती है, वो भी एक समान होती है और ये इन दोनों के संबंध को मजबूती प्रदान करने में बहुत ज्यादा आवश्यक होता है। ये कभी भी किसी भी परिस्थिति में अपने जीवन साथी के साथ में कोई भी छल कपट नहीं करते हैं, कोई भी धोखाधड़ी बिल्कुल भी नहीं करते हैं। ये इन दोनों के संबंध को और ज्यादा मजबूत करता है और संबंध को मजबूती प्रदान करने में बहुत ज्यादा आवश्यक होता है। परंतु इसके अलावा अगर हम N नाम वालों की बात करें तो N नाम वाले जो भी लोग होते हैं वो बहुत ज्यादा शांत और गंभीर होते हैं और अपने आने वाले समय के प्रति ये बहुत ज्यादा आशावादी होते हैं। अपने आने वाले समय से बहुत ज्यादा उम्मीद और आशा करते हैं और कभी भी अपने जीवन में अपने वर्तमान समय को या अपने आने वाले समय को ये बर्बाद नहीं करते हैं। समय का जो महत्व है उसको समझने का प्रयास ये बहुत ज्यादा करते हैं। परंतु आपको बता दें, इस नाम के जो भी लोग होते हैं वो स्वभाव से थोड़े बहुत स्वार्थी होते हैं। इनके मन में स्वार्थ की भावना, मतलब की भावना थोड़ी ज्यादा होती है और जब भी इनके मन में इस प्रकार की कोई बातें उत्पन्न हो जाती है तो ऐसे हालात में ये किसी और की बातों को, किसी और के विचारों को ज्यादा सम्मान बिल्कुल भी नहीं देते हैं और ऐसे हालात में सिर्फ अपनी बातों को, सिर्फ अपने विचारों को ये बहुत ज्यादा महत्व देते हैं। मित्रों, इसके अलावा अगर हम Y नाम वालों की बात करें तो Y नाम वाले जो भी लोग होते हैं वो बहुत ज्यादा धैर्यवान होते हैं। इनके अंदर धैर्य की क्षमता बहुत ज्यादा होती है। परिस्थिति अच्छी हो, विपरीत हो, अनुकूल हो, प्रतिकूल हो, मतलब उससे बिल्कुल भी नहीं होता है। मित्रों, इस नाम के जो लोग होते हैं वो सामान्यतः अपने जीवन में गंभीर होते हैं, जल्दी क्रोध नहीं करते हैं। स्थिति कैसी भी हो अपने गुस्से पर ये काबू रखने का प्रयास करते हैं। लेकिन यदि ये गुस्सा कर जाते हैं, किसी भी कारण से इनको क्रोध आ जाता है, तो इनके क्रोध को शांत करने में, इनके गुस्से को शांत करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि अपने गुस्से के सामने में किसी और की बातों को, किसी के विचारों को ये सम्मान बिल्कुल भी नहीं देते हैं और ये इनके अंदर में बहुत ज़्यादा कमज़ोर कड़ी साबित होता है, जो कि इनके संबंध को खराब करने में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का प्रयास करता है। मित्रों, हमने Y नाम वालों के बारे में जाना और जो N नाम वाले जातक हैं हमने इनके बारे में भी जाना, और इन दोनों के बारे में इतनी बातों को जानने के बाद अगर हम ये जानना चाहें कि आप शादी करें, आप प्रेम संबंध में आए या नहीं आए, शादी करें या ना करें, तो आप दोनों के बीच में जो संबंध बनेगा वो बहुत ज़्यादा मजबूत और बेहतर होगा। अगर आप शादी करते हैं तो संबंध जबरदस्त होगा। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में BASIC BABA को आपने सब्सक्राइब अवश्य कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हिंद आप कमेंट कर दें। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।